बारत्य क्रिकेट टीम उस्ट्रेलिया दोरे के लिए रवाना हो गई है इन मैचों की टीटवंडी सीरीज 21 नमंबर से खिली जानी है और इसके बाद 6 दिसंबर से 4 मैचों की टेस्ट सीरीज का अगास होगा टीम इंडिया की कप्तान विराट कोली ने दोरे पर रवाना होने से पहले इस दोरे को लेकर काफी बाते की इस दोरान उनकी सबसे बड़ी चिंटा भी सामने आई विराट ने कहा हमारे गेंद बाज इस समय लगातार अच्छा परदर्शिन कर रहे है और ये बात इंगलेंड दोरे में सामने आई थी बल्ले बाजो को भी अपना फोकस उधार ना होगा टीम के लिए रन बनाने ही होगे इंगलेंड और दक्षिन अफरीका में टैस सीरीज की दोरान गेंद बाजो ने शानदार परदर्शिन किया था लेकिन विराट को छोड़ कर बाकी बल्ले बाजो ने निराशी किया विराट को भी टीम की इस कमी के बारे में पता है और ये उनकी सबसे बड़ी चिंता भी है विराटने का इस दोरे पर हमारा फोकस इस बात पर रहेगा कि बल्लेबाद एक इंडिट की तौर पर अच्छा परदेशन करें मैं आपको बता दी जब विराट से पूछा गया कि ओवर सीज केलने को लेकर टीम इडिया की परदेशन में कितना सुधार हुआ उनका जवाब का हमारे खेल में सुधार जरूर आया है लेकिन अभी भी सुधार की बहुत गुंचाईश है जरूरी है कि टीम में हाद अंचान अपनी जिम्मेदारी को समझे और उसे अच्छे से निभाएगी इंग्लेंड में हमसे काफी चूक हुई इस पर जब हम बात करने बैठे तो ऐसी कई कमिया सामने आई जिन में हमसे गलती भी हुई थी लेकिन अब ऑस्ट्रेलिया दोरे पर हमें इनी गलती उसे सबक लेना होगा यानि विराट पोली ने बल्ले बाजों को लेकर अपनी जिन तर्ज जाहिर करती है अब देखना होगा उस्ट्रेलिया दोरे पर इंडिया की बल्ले बाज क्या कमाल करते हैं तो आप भी सीरीज पर अपनी नजर बनाए रखिएगा साथी हमारे चैनल हेडलेंस स्पोर्ट्स को भी फ्री में सब्सक्राइब कीजिगा